KB Thind Class में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। आज की क्लास में हम समूह तनाव पाठ के अंतर्गत सांप्रदायिकता और सांप्रदायिक तनाव का अध्ययन करेंगे। शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम सांप्रदायिक तनाव के अर्थ को समझ लेते हैं। सांप्रदायिकता यानी धार्मिक उन्माद या मजहबी जुनून। यहाँ बिल्कुल क्लियर है कि जब धर्म उन्माद का रूप ले लेता है या जो मजहब है जुनून का रूप ले लेता है तो इसे सांप्रदायिकता कहते हैं। जब एक धर्म के लोग अपने धर्म या अपने संप्रदाय को श्रेष्ठ और दूसरे के धर्म संप्रदाय को निम्न समझने लगते हैं तो इसे सांप्रदायिकता कहा जाता है। और सांप्रदायिकता के आधार पर जब दो भिन्न संप्रदायों के लोग यानी जो अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग हैं उनके बीच तनाव उत्पन्न होता है, इसे सांप्रदायिक तनाव कहते हैं। भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत में विभिन्न प्रकार के संप्रदायों के लोग निवास करते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध और पारसी। ये जो अलग-अलग संप्रदायों के लोग होते हैं इनके रीति रिवाज, संस्कृति, प्रथाओं में बहुत अंतर पाया जाता है, जिसकी वजह से इन लोगों के बीच में एक अलगाव की भावना उत्पन्न होती है। ये अपने आप को दूसरे से पृथक समझते हैं और इसकी वजह से इनमें विरोध उत्पन्न होता है और कई बार ये संघर्ष का रूप भी ले लेता है। तब इस आधार पर ये कहा जा सकता है कि दो या अधिक संप्रदायों के बीच में जो तनाव उत्पन्न होता है उसे सांप्रदायिक तनाव कहते हैं। अर्थ को समझने के बाद ये जरूरी है कि हम सांप्रदायिक तनाव के कारणों को समझ लें। तो सांप्रदायिक तनाव के कारणों को कुछ बिंदुओं के तहत हम समझेंगे, जिनमें सबसे पहला कारण है ऐतिहासिक कारण। अगर हम भारत में सांप्रदायिक तनाव के इतिहास की बात करें तो सांप्रदायिक तनाव की शुरुआत मुगलों के भारत पर आक्रमण के साथ ही हो गई थी। मुगल विदेशी आक्रांताओं के रूप में यानी विदेशी आक्रमणकारियों के रूप में भारत में आए थे और उस समय जो भारत के निवासी थे उनकी संपत्ति लूटी और बहुत मारकाट की। इसकी वजह से यहाँ के जो निवासी थे यानी हिंदू थे, उनके मन में मुसलमान सदा के लिए अत्याचार के और अन्याय के प्रतीक बन गए और मुसलमानों में भी हिंदुओं के प्रति पूर्वाग्रह बन चुके थे, यानी हिंदुओं में मुसलमानों के प्रति और मुसलमानों में हिंदुओं के प्रति विभिन्न प्रकार के पूर्वाग्रह बन चुके थे और यही पूर्वाग्रह जो है वो सांप्रदायिक तनाव के लिए उत्तरदायी है। सांस्कृतिक कारण, विभिन्न संप्रदायों में सांस्कृतिक अंतर होता है, यानी कि उनके जो खान पान का तरीका होता है, उनका जो पूजा पाठ का तरीका होता है, रहन सहन, इनमें बहुत अंतर होता है और ये जो सांस्कृतिक अंतर होता है इसकी वजह से विभिन्न संप्रदायों में तनाव और संघर्ष उत्पन्न होते हैं, जिन्हें सांप्रदायिक तनाव कहा जाता है। भौगोलिक कारण, अलग-अलग भौगोलिक परिक्षेत्र में रहने के कारण विभिन्न संप्रदायों के बीच सामाजिक दूरी बढ़ती है। एक संप्रदाय के लोग खास भौगोलिक क्षेत्र में रहते हैं, इसकी वजह से दूसरे संप्रदायों से उनकी दूरी या अलगाव बढ़ जाता है। विभिन्न संप्रदाय के लोग अपनी अलग अलग बस्तियां बसाकर रहना पसंद करते हैं, उसमें उन्हीं के संप्रदाय के लोग होते हैं। ये जो अलगाववादी प्रवृत्ति होती है ये तनाव और संघर्ष को उत्पन्न करती है। सामाजिक कारण, विभिन्न संप्रदायों के सामाजिक रीति रिवाज, प्रथाएं, परंपराएं, पहनावा, रहन सहन, यहाँ तक कि विचार, धर्म और साहित्य भी एक दूसरे से बिल्कुल अलग होते हैं। इसकी वजह से इनमें तनाव उत्पन्न होता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने धर्म, अपने विचार, अपने साहित्य, अपने पहनावे को दूसरे के धर्म, पहनावे और रीति रिवाज, परंपराओं से श्रेष्ठ समझता है। राजनीतिक कारण, बहुत सारे राजनीतिक दल अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय हितों की परवाह नहीं करते, यानी देश के हितों की परवाह नहीं करते, विभिन्न संप्रदायों के लोगों को लड़वाकर सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न करने का प्रयास करते हैं। मनोवैज्ञानिक कारण, विभिन्न संप्रदायों में एक दूसरे के प्रति विरोधी पूर्वाग्रह उत्पन्न होते हैं। तो ये जो पूर्वाग्रह होते हैं इनके पीछे कोई तार कारण नहीं होता, लेकिन इन पूर्वाग्रहों की वजह से विभिन्न संप्रदायों के मन में दूसरे संप्रदायों के प्रति नकारात्मक मनोवृत्तियां बन जाती हैं, यानी नकारात्मक सोच, नकारात्मक विचारधारा बन जाती है, जिसकी वजह से सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न होता है। आपसी संपर्क एवं मेल मिलाप का न होना, विभिन्न कारणों से विभिन्न संप्रदायों में आपसी संपर्क नहीं हो पाता, यानी उनके बीच में मेल जोल की कमी रहती है। ये कारण कुछ भी हो सकते हैं, भौगोलिक कारण हो सकते हैं या एक दूसरे के विचारों का ना मिलना, रीति रिवाज परंपराओं का ना मिलना, जो भी कारण है उन कारणों से इनके बीच में आपस में कांटेक्ट नहीं हो पाता और ये मेल जोल नहीं बढ़ पाता, जिसकी वजह से एक संप्रदाय को दूसरे संप्रदाय के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं हो पाती। यानी हर संप्रदाय में कुछ अच्छी चीज़ें होती हैं, बुराइयां होती हैं, लेकिन उन अच्छी चीज़ों की जानकारी दूसरे संप्रदाय को नहीं हो पाती है। इस वजह से जो सामाजिक दूरी है वो बढ़ती रहती है और बनी हुई रहती है। ऐसे में विभिन्न संप्रदायों के बीच में एक परायेपन का भाव बना रहता है, यानी वे अपने संप्रदाय के अतिरिक्त जितने भी संप्रदाय के लोग हैं उनको एक परायेपन की दृष्टि से देखते हैं। तो ये जो परायापन होता है और सामाजिक दूरी होती है, इसकी वजह से सांप्रदायिक तनाव बना रहता है। समान सुविधाओं का अभाव, अनेक बार समाज में अलग-अलग संप्रदाय हैं, उनको एक जैसी सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती। कुछ ऐसे संप्रदाय हैं जिन्हें कुछ विशेष सुविधाएं प्राप्त होती हैं, इसकी वजह से वे संप्रदाय जिन्हें वे सुविधाएं प्राप्त नहीं होती उनमें प्रतिस्पर्धा या ईर्ष्या की भावना विकसित होती है और यही प्रतिस्पर्धा जो होती है वो कहीं ना कहीं अलगाव की भावना और विरोध की भावना उत्पन्न करती है, जो कि सीधे सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न करती है। कारण को जानने के पश्चात ये भी जानना आवश्यक है सांप्रदायिकता या सांप्रदायिक तनाव से हानियां क्या होती हैं या उसके दुष्परिणाम क्या होते हैं। सबसे पहला दुष्परिणाम है निरंतर समूह तनाव। सांप्रदायिकता के कारण यानी अपने धर्म को, अपने संप्रदाय को श्रेष्ठ समझना और दूसरे के धर्म और संप्रदाय को अपने से हीन समझना, कम समझना। तो सांप्रदायिकता के कारण जो संप्रदाय है उनके बीच में लगातार कम या ज़्यादा मात्रा में तनाव बना रहता है और इसकी वजह से उनमें आपस में विश्वास, सहयोग, सामंजस्य जैसे सामाजिक गुण विकसित नहीं हो पाते हैं। दूसरा दुष्परिणाम है सामाजिक विघटन की आशंका। सांप्रदायिकता की दशा में, यानी सांप्रदायिकता की जो भावना है उसकी वजह से हर संप्रदाय अपने हितों के बारे में सोचता है और दूसरे संप्रदायों के हितों की अवहेलना करता है या उपेक्षा करता है। हितों के इस टकराव के कारण सामाजिक विघटन की आशंका बनी रहती है। औद्योगिक विकास पर प्रतिकूल प्रभाव। सांप्रदायिकता के प्रबल होने की स्थिति में, यानी जब सांप्रदायिकता जरूरत से ज्यादा बढ़ जाती है, तो ऐसी स्थिति में देश का या फिर उस क्षेत्र का जहां पर सांप्रदायिकता प्रबल हुई है, वहां पर वातावरण जो होता है वो अशांत हो जाता है और असुरक्षित हो जाता है। और ये अशांत और असुरक्षित वातावरण निश्चित रूप से औद्योगिक विकास के लिए प्रतिकूल परिस्थितियां उत्पन्न करता है, जिसकी वजह से औद्योगिक विकास नहीं हो पाता, क्योंकि औद्योगिक विकास के लिए सुरक्षित वातावरण की आवश्यकता होती है। जान माल की हानि। सांप्रदायिक तनाव की वजह से सांप्रदायिक दंगे होते हैं और इन दंगों में आगजनी, लूटपाट और हत्या जैसी घटनाएं होती हैं और इनकी वजह से जान और माल की भारी हानि होती है। ये भी कहा जाता है कि जितनी जानें दुर्घटनाओं में नहीं जाती, उससे कहीं ज़्यादा सांप्रदायिक दंगों में चली जाती हैं। राष्ट्रीय एकता एवं सुरक्षा के लिए खतरा। सांप्रदायिकता एक विघटनकारी प्रवृत्ति है जिससे देश का, समाज का विघटन होता है और इससे राष्ट्रीय एकता एवं सुरक्षा को खतरा बना रहता है। देश में अगर सांप्रदायिक तनाव बना होगा तो उस सांप्रदायिक तनाव का, क्योंकि विभिन्न संप्रदाय एक दूसरे से लड़ रहे होंगे या एक दूसरे के साथ संघर्ष कर रहे होंगे, तो इसकी वजह से जो देश विरोधी ताकतें हैं वो देश को कमज़ोर करने का प्रयास करेंगी, जिससे देश की एकता और सुरक्षा को खतरा रहेगा। सांप्रदायिकता का व्यक्तित्व विकास पर दुष्प्रभाव। सांप्रदायिक वातावरण में रहने वाले बालक जो होते हैं वो शुरू से ही तनाव भरे वातावरण में रहते हैं और ऐसी स्थिति में जब एक संप्रदाय दूसरे संप्रदाय के लिए नकारात्मक विचारधाराएं रखता है तो बालक में भी शुरू से ही दूसरे संप्रदायों के लिए पूर्व धारणाएं यानी कि पूर्वाग्रह विकसित होंगे। और ये जो पूर्वाग्रह होते हैं अतार्किक और विवेकहीन होते हैं, यानी जब व्यक्ति इन पूर्वाग्रहों से ग्रसित होता है, तर्क के द्वारा उनके सही या गलत होने के बारे में पता नहीं लगाता, केवल उन्हें एक्सेप्ट कर लेता है, उन्हें मान लेता है। तो ये जो पूर्वाग्रह होते हैं ये बालक के व्यक्तित्व पर बुरा प्रभाव डालते हैं, क्योंकि इसकी वजह से दूसरे संप्रदाय के व्यक्तियों के बारे में नकारात्मक विचार उसके मन में बने होते हैं, जो कि शत्रुता पैदा करते हैं। अगर देखा जाए कि दो विरोधी समुदाय हैं, यानी दो विरोधी संप्रदाय हैं जिनके बीच में तनाव रहता है, तो ऐसी स्थिति में इन दोनों समुदाय के जो बच्चे हैं उनके मन में एक दूसरे के लिए, यानी एक दूसरे समुदाय के लिए, एक दूसरे संप्रदाय के लिए शत्रुता के भाव, तनाव और द्वेष के भाव पैदा होंगे। और ये जो भाव होते हैं इन संप्रदायों के प्रति पक्षपात दृष्टिकोण अपनाने के लिए उस बालक को विवश करेंगे, जिसकी वजह से उसका व्यक्तित्व विकसित नहीं हो पाएगा। सांप्रदायिक तनाव को दूर करने के उपाय। इतिहास की नवीन व्याख्या। भले ही इस बात में कोई संदेह नहीं कि भारत का इतिहास मुगल काल से ही सांप्रदायिक तनाव के प्रमाण प्रस्तुत करता है, लेकिन यदि पुरानी बातों को बार-बार दोहराया जाता रहेगा तो सांप्रदायिक तनाव कभी भी कम नहीं होंगे। इसलिए ज़रूरी है कि इतिहास में ऐसी घटनाओं पर नज़र डाली जाए जो कि विभिन्न संप्रदायों के मैत्री और सहयोग का परिचय देती हैं, यानी जिससे ये पता लगता है कि विभिन्न संप्रदायों के सहयोग से कुछ अच्छे काम भी हुए हैं। अगर हम उदाहरण की बात करें, भारत में जब आज़ादी की लड़ाई हुई थी तो उस समय हिंदू और मुस्लिम दोनों ही संप्रदायों के लोगों ने कंधे से कंधा मिलाकर भारत माँ की रक्षा के लिए अपने प्राण गंवाए थे। सामाजिक संबंधों की स्थापना। सांप्रदायिक तनाव को समाप्त करने के लिए विभिन्न संप्रदायों के बीच सामाजिक दूरी को समाप्त करना बहुत ज़रूरी है, यानी जो इनके बीच में एक दूसरे के लिए अलगाव की भावना है, पृथकता की भावना है, उस भावना को दूर करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए यह आवश्यक है कि एक संप्रदाय के लोग अन्य संप्रदायों के शादी ब्याह, इसके अलावा जो सहभोज होता है यानी साथ-साथ जो भोजन किया जाता है और, और भी अन्य प्रकार के जो आयोजन होते हैं, कार्यक्रम होते हैं, उनमें सम्मिलित हों। और सभी संप्रदाय के लोग दूसरे संप्रदायों की धार्मिक भावनाओं का सम्मान करें और साथ ही साथ उनके जो धार्मिक स्थल हैं उनकी भी मर्यादा का पूरा पूरा ध्यान रखें, यानी एक दूसरे के धर्म को पर्याप्त सम्मान प्रदान करें। मिश्रित सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन। सांप्रदायिक तनाव को कम करने के लिए कुछ ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन करना अच्छा हो सकता है जो कि दोनों ही संप्रदायों का, यानी जितने भी संप्रदाय हैं उनके मिले-जुले सांस्कृतिक कार्यक्रमों को आयोजित करते हों। प्रत्येक संप्रदाय की अपनी संस्कृति होती है तो वो इन कार्यक्रमों में अपने सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत करें, जिसकी वजह से विभिन्न संप्रदाय के लोग एक दूसरे के निकट संपर्क में आएंगे और उन्हें एक दूसरे की अच्छाइयों के बारे में पता लगेगा और साथ ही साथ जो गलत फहमियां हैं, एक दूसरे के मन में मिथ्या धारणाएं बनी हुई हैं, वो समाप्त होंगी। राष्ट्रीयता का प्रचार। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, यानी किसी भी विशेष धर्म के को बढ़ावा नहीं देता, तो ये जरूरी है कि सांप्रदायिक तनाव को दूर करने के लिए राष्ट्रीयता का प्रचार किया जाए। प्रत्येक नागरिक के मन में राष्ट्रीयता की भावना जागृत की जाए। जब राष्ट्रीयता की भावना जागृत हो जाएगी तो सांप्रदायिकता की भावना अपने आप ही मंद हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब राष्ट्र के प्रति भक्ति भावना को उत्पन्न करने के लिए राष्ट्रीय पर्व को धूमधाम से मनाया जाना चाहिए, जिसमें सभी संप्रदायों, सभी सब धर्मों के लोगों की बराबर भागीदारी होनी चाहिए। संप्रदाय विरोधी प्रचार, सांप्रदायिकता को नियंत्रित करने के लिए ज़रूरी है कि इसके विरोध में प्रचार किया जाए। इसके लिए जनसंचार के माध्यमों का सहारा लिया जा सकता है। रेडियो, टेलीविज़न, विभिन्न पत्र पत्रिकाएँ और इंटरनेट हो गया, इन सभी माध्यमों से सांप्रदायिकता से होने वाली हानियों और उसके दुष्परिणामों को जनसाधारण तक पहुंचाना आवश्यक है। शिक्षा की समुचित व्यवस्था, शिक्षा के द्वारा चिंतन का विकास होता है और चिंतन से अंधविश्वास और दूरियां मिटती हैं। यानी जब व्यक्ति शिक्षित होता है तो वो अंधविश्वास से परे हटकर केवल देश के विकास के बारे में सोचता है। एक शिक्षित एवं समृद्ध समाज सांप्रदायिक तनाव से बहुत दूर रहता है, इसलिए ये आवश्यक है कि लोगों को शिक्षित किया जाए। राजनीतिक उपाय, सांप्रदायिक तनाव को दूर करने के लिए ज़रूरी है संप्रदाय पर आधारित राजनीतिक दलों पर रोक लगाई जाए। राजनीतिक गतिविधियों में भी सांप्रदायिकता को एक साधन की तरह, एक हथियार की तरह प्रयोग करने वाले जो राजनीतिक दल हैं उन पर कड़ी कार्यवाही की जाए। इसके अलावा प्रत्येक राजनीतिक दल चुनाव के समय में अपने घोषणा पत्र में अपनी उद्घोषणाएं, यानी वो जनता के लिए क्या काम करेंगे, उनको प्रकाशित करवाते हैं। तो ऐसे जो घोषणा पत्र हैं इनमें सांप्रदायिकता से संबंधित अगर कोई घोषणाएं की गई हैं तो उनको कानूनन हटवाना चाहिए। सांस्कृतिक विनिमय यानी सांस्कृतिक आदान प्रदान, सांप्रदायिक तनाव को दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि विभिन्न संप्रदायों के आपस में सांस्कृतिक आदान प्रदान के अवसर प्राप्त हों, क्योंकि जब सांस्कृतिक आदान प्रदान यानी सांस्कृतिक विनिमय होगा तो संप्रदायों के बीच में जो सामाजिक दूरी है वो कम होगी। इसके लिए विभिन्न त्योहार यानी प्रत्येक धर्म के त्योहार को सभी धर्मों के लोग मिलजुल कर मनाएं, तो ऐसे में आपस में सांस्कृतिक आदान प्रदान होगा जिससे सांप्रदायिक तनाव को दूर करने में सहायता मिलेगी। तो आज की क्लास में हमने सांप्रदायिकता और सांप्रदायिक तनाव के अर्थ को समझा। इसके साथ ही हमने सांप्रदायिक तनाव के मुख्य कारणों, उसके दुष्परिणामों और उसको दूर करने के उपायों पर भी नज़र डाली। आज की क्लास आपको कैसी लगी? अगर आज की क्लास आपके लिए फायदेमंद रही तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। टिल then पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल KB Thind Class. नमस्कार।